Et now swadesh पे Mrs Bectors की वैल्यू क्रिएशन जर्नी को बहुत क्लोजली ट्रैक कर रहे हैं और ये कंप्लीटली बैक्ड बाय फंडामेंटल्स है। आप पिछले चार क्वार्टर के नंबर्स देख लीजिए, मैनेजमेंट की कमेंट्री देख लीजिए और आपको कतई इसके अंदर शक नहीं होगा कि डबल से ज़्यादा, तीन गुना पिछले एक साल में Mrs Bectors हुआ है।
तीन गुना। और इनका प्रॉफिट जो अजय आया था ना, वो एक क्वार्टर में ही वो डबल का फिगर आ गया था।
हम तो तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये से यहाँ बहुत क्लोजली Mrs Bectors को ट्रैक कर रहे हैं क्योंकि मैनेजमेंट बहुत ही क्वालिटी मैनेजमेंट है। और ये जो कैटेगरी है ना कुकीज़ वाली, ये अभी स्क्रैच the surface भी नहीं हुई है। हमारे साथ कंपनी के सी ई ओ Manu Talwar जी जुड़ रहे हैं बातचीत करने के लिए। तलवार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। हम हम यहाँ सब et now swadesh पे आप जैसी स्वदेशी कंपनियां जो बढ़िया काम कर रही हैं और बड़ी दिग्गजों को टक्कर दे रही हैं और वैल्यू क्रिएट कर रही हैं, हम सब फैन हैं आपके और आपके प्रोडक्ट्स के भी। तो सबसे पहले ये बताइए कि अभी अपना कंपनी का जो फोकस है वो ज्योग्राफिकल एक्सपेंशन करने पे कैसा है, कौन से नए एरियाज में, रीजन्स में आप अपना कारोबार फैलाना चाहते हैं, अभी कितना है, और दूसरा प्रोडक्ट एक्सपेंशन। तो इन दोनों बारों बा, बातों में, क्योंकि सबसे ज़्यादा रुचि बाजार की इधर है, क्या नए प्रोडक्ट्स आएंगे आपके स्टेबल से और कौन से नए रीजन्स में आप फैला फैलाने वाले हैं कारोबार?
देखिए, बिस्किट में हम primarily North India based company थे लास्ट ईयर तक, और लास्ट ईयर में हमने जर्नी शुरू करी कि हम साउथ और वेस्ट इंडिया में भी शुरुआत करें। तो हमने तीन सिटीज, बड़ी सिटीज में लॉन्च किया, बॉम्बे, बैंगलोर और <clears throat> Poona में। इन तीन सिटीज में लॉन्च करके हमने साउथ और वेस्ट इंडिया की जर्नी शुरू करी और इस साल हम मल्टीपल और सिटीज में और बारह पंद्रह सिटीज में हम लॉन्च कर रहे हैं और इस साल में उसका लॉन्च कंप्लीट कर देंगे। तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है बिस्किट साइड में और ऑल्सो ऑन बेकरी साइड कि अगले पांच से छह साल में हम एक पैन इंडिया कंपनी बनना चाहते हैं और इस तरीके से हम पूरे इंडिया की ज्योग्राफी को कवर करना चाहते हैं। बेकरी में हालांकि हमारे ऑलरेडी हम नॉर्थ इंडिया कवर कर रहे हैं, हमारा बॉम्बे में कवरेज है, हमारा बैंगलोर में कवरेज, बट अगले चार से पांच साल में देश के और भागों में भी हम अपनी कवरेज बढ़ाएंगे। और जैसे मैंने कहा, कंपनी का महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव है कि अगले पांच से सात साल में हम पैन इंडिया कंपनी बनना चाहते हैं। इसी तरीके से एक्सपोर्ट्स में भी हम ऑलमोस्ट साठ से ऊपर कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर रहे हैं और अब हमने पिछले डेढ़ साल से एक स्पेशल फोकस किया है कि जी सी सी रीजन में हम अपना क्रेमिका ब्रांड को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं। ऑब्जेक्टिव भी है कि अगले पांच साल में हम जी सी सी रीजन में अपना क्रेमिका ब्रांड को काफी मजबूती से वहां एस्टैब्लिश करें और इसी तरीके से देश के अन्य भागों में, चाहे वो नॉर्थ अमेरिका हो, चाहे वो कनाडा हो, चाहे वो साउथ अफ्रीका अमेरिका हो, तो इन सब भागों में हम अपना रीच बढ़ाएं, अपने कस्टमर बढ़ाएं और इंटरनेशनली भी हम और ज्योग्राफीज को कवर करते हुए एक बड़ी कंपनी बने।
बताइए कि ये जो सारे एफर्ट्स आप ले रहे हैं, एक तरफ एक्सपोर्ट्स बढ़ाना चाहते हैं, एक तरफ आप अपनी ज्योग्राफिकल एक्सपेंशन देश में बढ़ाना चाहते हैं पाँच से सात साल में, तो आपका जो एनुअल टर्नओवर है अगर हम बात करें तो आपको लगता है कि वो चार से पाँच साल में डबल हो सकता है? और प्रोडक्ट इंजीनियरिंग में जो आप नए नए प्रोडक्ट्स लाएंगे, पैकेजिंग और अपने कन्फेक्शनरी बेकरी को बढ़ाएंगे तो मार्जिन भी एक्सपेंड होंगे?
देखिए, हमारी पहली बात यह है कि हमारी कंपनी के चार बिजनेस वर्टिकल हैं और चारों के वो एक छोटी कंपनी एक विद इन बड़ी कंपनी की तरह ऑपरेट इंडिपेंडेंटली चलते हैं। तो हमारे चारों बिजनेसेस पे फोकस रहता है, उनके इंडिपेंडेंट बिजनेस हेड्स हैं जो उसको बिजनेस को आगे लेके जाते हैं और उसको आगे बढ़ाते हैं। एज अ कंपनी हमारा फोकस हमेशा रेवेन्यू और मार्जिन पे इक्वल रहता है। हमारी कंपनी जितना सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन पे फोकस कर रही है, मार्केटिंग पे फोकस कर रही है, जिससे कि हम एक्सपैंड कर सकें। तो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंशन पे काफी ज्यादा फोकस है। जैसे कि हमने बाईस अप्रैल में एक टारगेट लिया था कि हम अपने डायरेक्ट रीच आउटलेट्स को डबल कर देंगे मार्च चौबीस पे, और हम उस पर काफी सही तरीके से प्रोग्रेस कर रहे हैं और हम वो टारगेट बिस्किट की साइड में जरूर अचीव कर लेंगे। तो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन पे काफी फोकस है, एक्सपेंशन पे काफी फोकस है, which is duly supported, उसको सपोर्ट किया जाता है मार्केटिंग एक्टिविटीज के साथ। और दूसरा जो आपने मार्जिन में पूछा, मार्जिन हमारा इक्वी फोकस है, हमारा बराबर का फोकस है जितना रेवेन्यू पे। तो जैसे ही कंपनी प्रोग्रेस करेगी, हमारा टारगेट है कि हम मिड से हाई टीन्स की रेवेन्यू ग्रोथ हर साल अगले कई सालों तक लाते रहें और उसके साथ हम धीरे धीरे अपने मार्जिन में भी इंप्रूवमेंट लाते रहें।
तलवार साहब, एक और सवाल आपसे, वो ये कि आप देखिए क्यू एस आर जो कि मैकडोनल्ड या फिर बर्गर किंग उन, उनको भी आप बन की सप्लाई करते हैं, और हम ये देख रहे हैं कि अब ना इनके अलावा भी छोटे छोटे शहरों में ऐसे छोटे छोटे तमाम आउटलेट्स हैं, बर्गर वाली कंपनियां अपने पैर पसार रही हैं। आप क्या वहां पर भी अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं? और ज़रा ये भी बताइए कि अभी क्यू एस आर कंपनी से आपकी कितनी रेवेन्यू आ रही है?
देखिए, क्यू एस आर बिजनेस जो है वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, वो काफी तेजी से एक्सपैंड कर रहा है। काफी नए चेन्स भी आ रही हैं, नए क्यू एस आर भी आ रहे हैं और हमारे लिए वो सारे पोटेंशियल कस्टमर्स हैं। हम बहुत सारे ऐसे कस्टमर्स को सर्विस करते हैं। अच्छी बात यह है कि हम देश के तीन इंपॉर्टेंट भागों में, बैंगलोर, बॉम्बे और दिल्ली में हमारा एन सी आर में प्लांट है, जिससे कि हम इन सब कस्टमर्स को सर्विस कर पाते हैं और जो भाग में हम प्रेजेंट नहीं है वहां पे हम अपनी फ्रोजन के थ्रू उनको सर्विस कर पा रहे हैं। तो ये जो नए क्यू एस आर आ रहे हैं वो भी हमारे कस्टमर्स हैं और हम अपने कस्टमर्स ऐड करते रहते हैं। उससे कस्टमर जितना भी छोटा हो हमारे लिए महत्वपूर्ण है और उसके ऊपर हम पूरा फोकस रखते हैं। हमारी टीम है जो उनसे बात करके उनको एक्वायर करती है कस्टमर्स को, उनको अच्छे तरीके से अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट देके सर्विस करती है।
तलवार साहब, एक आखिरी सवाल, चूंकि आपके लिए ना बड़ा मार्केट हिमाचल भी है और वहाँ देखते हैं आपके प्रोडक्ट्स काफ़ी दिख जाते हैं। आप ये बताइए कि चूंकि वहाँ पर बड़ी बुरी स्थिति है अभी, लैंडस्लाइड, बारिश, पंजाब के भी कुछ हिस्सों में, चूंकि ये दो बड़े मार्केट आपके हैं, क्या सप्लाईज थोड़ी सी डिसरप्ट हुई हैं, कैसे मैनेज कर रहे हैं आप?
तो हमारी डेफिनेटली पिछले महीने में जब काफी बरसातें आई थी और लैंडस्लाइड हुई थी तो हमारे को आ, कुछ दिनों की डिस्टर्बेंस जरूर आई थी और इस महीने में भी कुछ पार्ट में जहाँ लैंडस्लाइड आई है कुछ दिनों की डिसरप्शन जरूर आई, बट हम अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास स्टॉक मेंटेन करके रखते हैं जिससे कि कंज्यूमर्स और रिटेलर्स तक हमारा स्टॉक बिल्कुल अवेलेबल रहे और हम कंज्यूमर्स को सर्विस कर सकें। और हमारी वहाँ पे रेगुलर सर्विस रहती है, अगर कुछ दिन का डिसरप्शन आता भी है तो हम उसको कवर कर लेते हैं। हमारी लोकल स्टॉक अवेलेबिलिटी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास हमेशा अच्छी बनी रहती है, जिससे कि वहाँ के रिटेलर्स और वहाँ के कंज्यूमर्स को हम रेगुलर अपने प्रोडक्ट से सर्विस कर सकते हैं।
तलवार साहब, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए और अपने विचार शेयर करने के लिए, और कंपनी के क्या प्लान्स हैं, आगे क्या योजनाएं आप किस तरह से बना रहे हैं और स्केल कैसे करेंगे, इस पर जानकारी शेयर करने के लिए। हमारे दर्शकों को भी काफ़ी फ़ायदा होगा इससे। बड़ा अच्छा लगा आपसे बातचीत करके। तो Mrs Bectors Food, बढ़िया पैसे बने इसमें, जिन्होंने I P O में पैसे लगाए होंगे उसके बाद तो कमाल किया है कंपनी ने। एक हज़ार छप्पन रुपये का भाव, साल भर में एक सौ अट्ठानवे परसेंट, दो सौ परसेंट का उछाल, यानी कि जो शेयर था वो वहाँ से हो गया है तीन गुना, और नतीजे भी जो हाल फिलहाल वो भी बहुत अच्छे आए।